सभी को मेरी तरफ से गुड इवनिंग, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GS GYAN HUB पर। क्लास दो चार मिनट लेट हो गई क्योंकि मैं कुछ यहाँ पर टेक्निकल इशू फेस कर रहा था। अब वो टेक्निकल इशू जो है ख़त्म हो चुका है। आप सब लोग जितने भी क्लास के साथ जुड़ना चाहते हैं आ जाइए क्लास के साथ। आज फिर हम लेकर आए हैं इस जीएस, जीके और करंट अफेयर के 2000 से ज़्यादा क्वेश्चन सीरीज का छठा पार्ट, सिक्स्थ पार्ट है और आज भी हम कुछ 20, 25, 30 क्वेश्चंस के आसपास डिस्कस करेंगे। आज मेरा टारगेट रहेगा कि अ, सभी फील्ड से क्वेश्चन आपके सामने रहें। पिछली क्लास में हमने हिस्ट्री से रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चंस लिए थे। राहुल सिंह आ जाओ भाई, गुड इवनिंग, नमस्कार आपको। बाकी लोग भी जितने जुड़ना चाहते हैं आ जाइए जल्दी सी क्लास के साथ, क्योंकि मैंने स्टार्ट कर दी है क्लास। तो <clears throat> ये जो 2000 से ज़्यादा क्वेश्चंस की सीरीज है, इसके अंदर का आज का पहला क्वेश्चन मैं ले लेता हूं। देखो, हमारे शरीर में जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट हैं वो दो हैं, एक होता है ब्रेन और एक दूसरा होता है हार्ट, यानी हृदय और मस्तिष्क। इसमें सबसे खतरनाक चीज होता है मस्तिष्क, मतलब ये फेल हो जाए तो सब कुछ फेल है। और वैसे हार्ट अगर काम करना बंद कर दे तो मस्तिष्क भी काम नहीं करेगा, ये पक्की बात है। तो यहां पर जो रोशन कुमार, आपको भी नमस्कार बच्चा, आ जाओ, गुड इवनिंग, जुड़ो जरा क्लास के साथ। और जरा बताओ, एक महाधमनी होती है जिसको औरटा बोलते हैं। औरटा जो होती है वो हार्ट में से कहां से निकलती है? हमारे हृदय के चार पार्ट होते हैं बेसिकली, दो ऊपर की तरफ होते हैं और दो नीचे की तरफ। उनको आलिंद और निलय बोलते हैं, यानी वेंट्रिकल और ऑट्रियम। तो एक राइट, इसको हम लेफ्ट वाला बोलते हैं, लेफ्ट लेफ्ट, और इसको बोलते हैं राइट राइट। मतलब इंसान ऐसे खड़ा होगा तो बाएं बाएं तरफ वाला और दाहिनी तरफ वाला। तो आपको बताना है कि ये जो महाधमनी जो कि पूरे शरीर के अंदर शुद्ध ब्लड लेकर जाती है, यानी जो प्योर प्योर ब्लड होता है, प्योर ब्लड का मतलब जो, जो ऑक्सीजनेटेड होता है, जिसमें ऑक्सीजन होती है, उस ब्लड को पूरे शरीर में पहुंचाने का काम करती है। तो ये महाधमनी कहां से निकलती है? दाहिने निलय से, बाएं निलय से, दाहिने आलिंद से या बाएं आलिंद से? बताइए। वेंट्रिकल्स ये होते हैं और ओट्रियम ये होते हैं। आपको बताना है कि ये कहां से आउट होती है। बहुत ही शानदार पहला प्रश्न मैंने लिया है ताकि आप सब फोकस कर सकें। हाँ जी, देखो बच्चों, ऐसे प्रश्न का जवाब देने से पहले जरा आप समझ लीजिए कि हमारे हार्ट में क्या-क्या होता है। इधर देखिए जरा, देखो इसका जवाब तो होगा कि जो ये होती है औरटा, ये निकलती है हमारे जो हार्ट होता है उसके इस लेफ्ट साइड वाले जो ऑट्रियम होता है यहां से निकलती है, आलिंद से, ठीक है। और पूरे शरीर के अंदर प्योर ब्लड, ब्लड ले जाने का main artery carries blood away from your heart to the rest of the body, ठीक है। पूरी बॉडी के अंदर ब्लड पहुंचाने का काम करती है। Blood leaves the, uh, heart through the artery, uh, हाँ, ऑर्टिक वॉल्व, मतलब ये जो ऑर्टिक वॉल्व जिसे बोलते हैं ना, लेफ्ट साइड वाला, उसमें से ये निकलती है, बाहर निकलती है। Then it travels through the, uh, aorta making a can shaped curve that allows other major arteries to deliver oxygen rich blood to the brain, muscles and cells. मतलब सब जगह यहीं से ब्लड जाने का काम होता है। तो ये लेफ्ट साइड वाले ऑट्रियम से, मतलब बाएं आलिंद से ये बाहर निकलती है, ठीक है बच्चों। जो बायां आलिंद होता है ये वाला, मतलब इसका डी आंसर होगा, लेफ्ट ऑट्रियम से निकलती है। हाँ जी, बी लेफ्ट वेंट्रिकल तो नीचे वाले होते हैं ना, यहां देखो जरा ध्यान से देखो कहां से निकल रही है। हम्म, ऑट्रियम, वेंट्रिकल्स ये होते हैं बच्चों और ऑट्रियम होते हैं ये। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, आज मैंने करंट अफेयर से रिलेटेड भी काफी सारे लिए हैं। ग्लेवनाइजेशन यानी मुलम्मा साजी का मतलब इस्पात की किसी पतली परत के साथ आवरण करना, मतलब लोहे के ऊपर इस्पात की एक परत चढ़ाई जाती है, इस्पात के ऊपर, लोहे के ऊपर, वो किस चीज की चढ़ाई जाती है ताकि उसको रस्ट ना लगे, बताइए। रस्ट लगने से यानी जंग लगने से लोहे को बचाने के लिए किस चीज का परत चढ़ाया जाता है? क्रोमियम का, जिंक यानी जस्ता, एल्यूमिनियम का या निकल का, किस चीज का परत चढ़ाया जाता है? हाँ जी, यहां पर आ चुके हैं, जिंक बोल रहे हैं, बी बोल रहे हैं, बी बोल रहे हैं, डी बोल रहे हैं, बहुत कुछ। देखो बच्चों, जिंक यानी जस्ते का परत चढ़ाया जाता है अगर लोहे के ऊपर जंग लगने से बचाना है, इस्पात के ऊपर, आयरन के ऊपर, स्टील के ऊपर, तो उसके ऊपर जो उसको बोला जाता है ग्लेवनाइजेशन। ये जो ग्लेवनाइजेशन है ना, इसमें जिंक और जोड़ लो, यहां से समझ लेना, जिंक याद रखना, zinc, Z I zinc, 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 galvanization. तो जिंक की परत चढ़ाई जाती है अगर लोहे को जंग लगने से बचाना है तो, right. Zinc coating to steel और आयरन, किसके लिए? टू प्रिवेंट the rusting, जंग से बचाने के लिए ऐसा किया जाता है। इसको बोला जाता है ग्लेवलाइजेशन या ग्लेव, ग्लेवनाइजिंग, ग्लेवनाइजिंग भी बोलते हैं, मतलब जिंक के कारण इसको।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहां पर नहीं है तो यहां पर होगा, ये रहा। हाँ जी, सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला जिसमें 80 से 95% तक कार्बन होता है। देखो बच्चों, लोहे के चार, का, सॉरी लोहा नहीं, कोयले के चार प्रकार होते हैं। एक, एक होता है पीट, एक लिग्नाइट, एक बिटुमिनस और एक होता है एंथ्रोसाइट। ये, ये क्वालिटी के अनुसार डिवाइडेड होते हैं कि कौन सा कोयला ज्यादा हमें फ्यूल देगा, एनर्जी देगा और कौन सा कम, कौन सा कोयला है जो ज्यादा धुआं देगा और कौन सा कम। यहां पर बहुत सारे लोगों के प्रीति का जवाब आ रहा है, सेलन का आ रहा है और अरविंद का भी आ रहा है, नंदू का भी जवाब आ रहा है, रोशन ने जवाब दिया है, जी हाँ, अ, अभिजीत का भी जवाब आया है। देखो बच्चों, एंथ्रोसाइट जो होता है ना वो बेस्ट क्वालिटी का होता है। मैंने इस सीक्वेंस में इसीलिए लिखे हैं ताकि आपको चारों पता चल जाए। मेरा यहां पर मतलब केवल ये नहीं है कि आपको जवाब पता है या नहीं, यहां पर मतलब ये भी है कि आपको कुछ चीजें हैं जो अच्छे से याद हो जानी चाहिए। रट लो इसको, पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रोसाइट, यही है इनका सीक्वेंस। सबसे बेहतरीन कोयला है और सब-, सबसे खराब जो कोयला होता है वो कोयला है। ठीक है, इसको जरा यहां समझने की कोशिश कीजिए। पीट जो, जो होता है, नोट ए कोल, इसको तो कह, कह ही दिया जाता है कि ये कोयला है ही नहीं, ये तो गंध है, कचरा है। इसको ब्राउन कोल बोलते हैं लिग्नाइट को, यानी भूरा कोयला। बिटुमिनस को सॉफ्ट कोल यानी मुलायम, अ, अ, जिसे कहते हैं कोयला बोलते हैं, और एंथ्रोसाइट को बोलते हैं हार्ड कोल, ये पत्थर की तरह आता है, मजबूत। ठीक है, अब देखो इनका यहां दो चीजें दे रखी हैं कि increasing heat and carbon content, मतलब किसमें कार्बन कंटेंट ज्यादा होता है और हीट भी ज्यादा देता है, तो इधर बढ़ रहा है, इधर घट रहा है लगातार। ठीक है, इंक्रीजिंग मॉइस्चर कंटेंट, अब जिस कोयले में मॉइस्चर कंटेंट ज्यादा होगा वो क्या करेगा, धुआं ही धुआं छोड़ेगा। जैसे गीली लकड़ी को हम जलाएंगे ना, वो भी बाद में कोयला ही बन जाती है ना। बिल्कुल गीली लकड़ी को जलाओ आप, कोरे कोरा धुआं छोड़ेगी। क्यों छोड़ेगी? क्योंकि उसमें मॉइस्चर होता है, उसमें आर्द्रता होती है। तो ये सीक्वेंस है, दोनों तरीके से पूछा जा सकता है कि कौन से कोयले के अंदर मॉइस्चर सबसे ज्यादा होता है और कौन से कोयले के अंदर कार्बन या एनर्जी सबसे ज्यादा होती है और प्रदूषण सबसे कम करता है। ये प्रदूषण सबसे कम करेगा अगर पोल्यूशन की बात करेंगे, और पोल्यूशन की बात करें तो ये प्रदूषण जो करेगा वो सबसे ज्यादा करेगा, मैक्सिमम करेगा। ठीक है, आपने देखा होगा बहुत सारी चाय वगैरह की ठेले वगैरह होते हैं, पहले सिगड़ियां होती थी और जो भट्टी होती है जहां पे हमें तंदूरी, अ, चिकन, नान, रोटी वगैरह सेकने को मिलते हैं, उसमें कोयला जलाते हैं, उसको हथौड़े से तोड़ते हैं बहुत जोर जोर से मार के, क्योंकि वो बहुत ही हार्ड कोल होता है और वो एंथ्रासाइट टाइप का कोयला ही होता है। हाँ जी, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, एक सेकंड खाली पेज आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, ढोलू कुनीला कुनीथा भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है?
Dholu Kunitha is a folk dance of which state of India? कौन से राज्य के अंदर ढोलू कुनीथा जो नृत्य है वो किया जाता है, बताइए। अभी ये sir C O C V call है ना होता है, बिहार का है, नंदू सेन बोल रहे हैं। प्रीति यादव कह रही हैं सी बिहार, ओके। सेलेन बोल रहे हैं ए। हम्म, और कोई जवाब देना चाहेगा? देखो अगर आप इसको गूगल पे सर्च करें तो जवाब कुछ ऐसा आएगा। Over the years Dholu Kunitha has become a reverse folk dance in Karnataka. Every official function, चाहे कोई ऑफिशियल फंक्शन हो, एनी बिग ओकेजन, कोई बड़ी पार्टी वगैरह हो रही हो, ये ढोलू टीम जो होती है उसको हमेशा बुलाया, बुलाया जाता है। तो बच्चों ये कर्नाटका का है। अब अगर कोई क्वेश्चन आ जाए तो कर्नाटका इसमें आंसर देना है। बहुत ही फेमस है वहां पर ये। तो आज जिन जिन लोगों ने डी आंसर दिया था वो एकदम सही है। कुछ लोगों ने तो गूगल भी कर लिया होगा इसको अब तक, ठीक है। तो कर्नाटक जवाब देना है, ना कि बिहार। हाँ जी आ जाओ जरा। कौन सी कल्पना चावला की जीवनी है? जीवनी का बताना है, मतलब जो बायोग्राफी होती है ना, जिसके बारे में किसी के बारे में पूरी की पूरी किताब लिख देते हैं कि उसका जीवन कैसा रहा है, उसको बोलते हैं जीवनी, या फिर इंग्लिश में बोलते हैं उसको बायोग्राफी, जो कि किसने लिखी है? Written by the John Pierce Harrison ने। जॉन पियर्स हैरिसन ने लिखी है वो बुक। तो उस बुक का नाम क्या है? कल्पना चावला की जीवनी जो लिखी गई है उसका क्या नाम है? कल्पना चावला वही थी जो स्पेस सेंटर की तरफ गई थी, चंद्रमा पर जाने की कोशिश कर रही थी। डी बता रहे हैं, dare to, uh, dare to do for the new generation. किसी ने डी बताया, किसी ने सी बताया, किसी ने ए बताया। यहां पर हाँ बफरिंग कर रहा है, आज तो नहीं करना चाहिए यार। पिछली क्लास में तो एक गड़बड़ हो गई थी, जो मेरा वाईफाई कमजोर था वो कनेक्ट हो रखा था। आज तो अच्छा वाला हो रखा है, आज बफरिंग नहीं होगी। I am sorry अगर आपके यहाँ हो रही है तो आपके यहाँ प्रॉब्लम है। और भी किसी को बफरिंग फेस करनी पड़ रही है, बताओ जरा मुझे। राहुल सिंह कह रहे हैं बफरिंग कर रहा है वीडियो। नहीं, बफरिंग नहीं होगी, वो कैमरा जो फोकस वाला है वो कर रहा होगा। हम्म, देखो बच्चों मैं सारी बता, बता देता हूं, ये एज ऑफ टाइम्स क्या है, फ्लड ऑफ फायर क्या है, the mother I never knew, ये नॉवेल है। और ये है जो डी है ना, ये है कल्पना चावला की जीवनी। आइए जरा मैं दिखा देता हूं कौन कौन सी किस किस की है।
नहीं, sorry, the age of time, गलत बोल दिया मैंने। The dare to, ये, dare to do for the new generation Kiran Bedi की जीवनी है, याद रखना वो किरण बेदी की है। कल्पना चावला की है the age of time, the age of time है। मैंने चारों ही यहां पर लगा रखी थी, ये देखिए the age of time है वो है कल्पना चावला की। ये एज, ये वाला एज नहीं है, ये वाला है एज ऑफ टाइम, ठीक है। और ये वाली है किरण बेदी की जीवनी, याद रखना किरण बेदी की जीवनी कभी एग्जाम में पूछ ले तो आपको बताना है कि वो है dare to do for the new generation. अब डेयर हिम्मत किसने दिखाई, पुलिस में ज्वाइन करके आईपीएस बनना देश का पहला, ये डेयर ही थी, हिम्मत ही थी, ठीक है। इसके अलावा कल्पना चावला वाली थी द एज ऑफ टाइम। अब एज मतलब एक किनारा, और वो भी समय का किनारा। समय का किनारा मतलब इतनी दूर चले जाना, जैसे कहते हैं ना कि टाइम और स्पेस, स्पेस में टाइम, तो एज ऑफ जिसे कहते हैं टाइम मतलब इतनी दूर चले जाना, तो मतलब ये स्पेस की तरफ जाने वाली, चंद्रयान की तरफ जाने वाली ये महिला जो कि स्पेस यान के क्रैश होने की वजह से इनकी डेथ हो गई थी। और ये दो और हैं जो खास इंपॉर्टेंट नहीं हैं, ये भी नॉवल ही है वैसे। ये अमिताभ घोष का है food of fire, flood of fire, और वहां पर एक सुधा मूर्ति है जिनकी वो नॉवल है जिसके अंदर कुछ बच्चे हैं जो जानते ही नहीं है कि उनकी मदर कौन है और वो खोजते रहते हैं। तो उस तरीके का एक नॉवल है, अगर कोई पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान पूसा, ये भी लिखा हुआ आ सकता है, पूसा भी का, का मुख्यालय कहां है? बहुत कॉमन क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जा चुका है, क्योंकि आज भी 60% के आसपास इंडिया के जो लोग हैं वो एग्रीकल्चर के अंदर एम्प्लॉयड हैं। मतलब एम्प्लॉयमेंट कहां मिला हुआ है? कृषि के अंदर। दिल्ली में है, लखनऊ में है, देहरादून में है या करनाल में है, सबका सही आंसर होना चाहिए भाई यहां पर तो कम से कम जो आठवां प्रश्न है उसमें कम से कम सब सही आंसर दे देना। हम्म, कहां है? मैंने जवाब तो वैसे बता दिया है, दिखा भी दूं कि <laughs> उसके बाहर लिखा हुआ कैसा है। इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये दिल्ली के अंदर है। यहां पर आप देख सकते हैं भारतीय कृषि कृषि अनुसंधान संस्थान, यहां लिखा हुआ है नई, नई का ये दिख रहा है और दिल्ली का ये दिख रहा है। यहां पर ये बैरिकेड्स लगे हुए हैं, वैसे बैरिकेड्स हटाओगे तो यहां नई दिल्ली लिखा हुआ है, ठीक है जी। तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान जो है वो दिल्ली के अंदर है, नई दिल्ली भैया।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, ये रोहिंटन मिस्त्री द्वारा लिखी गई कौन सी पुस्तक है इनमें से? Which of the following book is written by the Rohinton Mistry? ये रोहिंटन मिस्त्री भारत के ही हैं लेकिन कनाडा में रहते हैं और एक बढ़िया राइटर हैं ये। तो इन्होंने कौन सी बुक लिखी है? इंग्लिश अगस्त लिखी है, ओवर दी ओवर या our moon has blood clots ये लिखी है, या सीरियस मैन लिखी है, या ए फाइन बैलेंस लिखी है? कौन सी बुक लिखी है इन्होंने रोहिंटन मिस्त्री ने? इनको नोबेल के लिए भी अनाउंसमेंट हुआ था इनका, वैसे नोबेल मिला नहीं इनको, लेकिन अनाउंसमेंट हुआ था इनकी कई सारी अच्छी अच्छी बुक्स को लेकर। तो भारत के रहने वाले हैं, कनाडा में हैं, लिखते हैं और नोबेल पुरस्कार मिलने के भी चांसेस इनको मिल गए थे, बन गए थे। तो इनकी बुक का नाम क्या है? ये सारी ही बुक किस किस की हैं, जरा आइए इधर देखिए, एक बुक से काम नहीं चलेगा। इंग्लिश अगस्त जो है वो उपमन्यु चटर्जी की बुक है, ठीक है, एन इंडियन स्टोरी, भारत के बारे में लिखी हुई है इंग्लिश अगस्त। और दी आ, ये जो बुक है ये है राहुल पांड्या की बुक है, our moon has blood clots, a mirror of a lost home in Kashmir. मतलब कश्मीर में जो घर खो गए थे, खासकर जो हिंदू, हिंदू पंडित लोग थे जिनको कश्मीर से निकाला गया था, वो ये बुक, ये बुक उस बारे में लिख रही है। सीरियस मैन जो है वो मनु जोसेफ की बुक है और ये रोहिंटन मिस्त्री की बुक है a fine balance, a fine balance. तो मतलब इसमें डी जो ऑप्शन था वो बिल्कुल सही आंसर था, रोहिंटन ए फाइन बैलेंस, ये वाली बुक है रोहिंटन मिस्त्री की। और रोहिंटन मिस्त्री साहब जो हैं वो कनाडा मूल के, मतलब भारतीय मूल के कनाडा में रहने वाले राइटर हैं। किस तारीख को विश्व मस्तिष्क ट्यूमर दिवस मनाया जाता है? मस्तिष्क में जो कैंसर हो जाता है ना, वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे। तो ब्रेन ट्यूमर हम अक्सर सुनते हैं कि इसको ब्रेन ट्यूमर हो गया, मस्तिष्क में कैंसर, कैंसर हो गया। हिंदी वाला शब्द तो ज्यादातर लोग नहीं सुनते, लेकिन इंग्लिश वाला शब्द बहुत बार सुनते हैं कि ब्रेन ट्यूमर की वजह से इनकी डेथ हो गई या इनको ब्रेन ट्यूमर हो गया। तो दुनिया भर में ऐसे केसेस बहुत सारे आ रहे हैं ब्रेन ट्यूमर के। तो वो, वो कौन से दिन मनाया जाता है? ए बी 5 जून, 8 जून या 12 जून या 21 जून को। 10वें क्वेश्चन का जवाब क्या देना चाहेंगे? हम्म, <clears throat> गौरव कुमार यहाँ पर जवाब दे रहे हैं, बारह को रोशन कुमार कह रहे हैं, दस को, दस का बी है जवाब मतलब, और नंदू सैनी कह रहे हैं नहीं पता। देखो ब्रेन ट्यूमर बहुत बड़ी समस्या है दुनिया भर में, और इसका जवाब है बच्चों एट्थ जून को मनाया जाता है brain tumour, world brain tumour day, ठीक है, आठ जून को याद रखना, क्यों जो कि अभी अभी गया है। एट्थ जून, जून का ही महीना चल रहा है, और अभी अभी थोड़े दिनों पहले ही एट्थ जून को वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे मनाया गया था। तो किस किस ने क्या क्या आंसर दिया था देख लेना, इसका आंसर होगा बी, एट्थ जून, ठीक है, आठ जून को मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, किस भारतीय ने, अजय तो बहुत ही आसान है, भारतीय ने अर्थशास्त्र में नोबेल मेमोरियल जो पुरस्कार जीता है, मतलब कौन सा है इनमें से, which Indian has won the Nobel memorial prize, मतलब नोबेल प्राइज किसको मिला है इकोनॉमिक्स में, तो सबको पता होना चाहिए, उनका नाम तो बहुत फेमस है। क्वेश्चन नंबर इलेवन का जवाब कौन दे रहा है? बी जवाब दे रहे हैं, बी जवाब दे रहे हैं, बी जवाब दे रहे हैं। मतलब मैंने कुछ क्वेश्चन ऐसे लिए हैं जो बहुत बेसिक हैं और एग्जाम्स में बार-बार आते रहते हैं, बार-बार आते रहते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ बातें और हो सकती हैं। अमर्त्य सेन है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, एकदम सही कह रहे हैं, बी आंसर है इस क्वेश्चन का, ये तो सही है। अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार मिला था इकोनॉमिक्स के फील्ड में। एक चीज याद रखना, human development theory capability approach, ये वाला शब्द याद रखना, जिस शब्द के लिए, जिस सेंटेंस के लिए उनको वो मिला था, नोबेल पुरस्कार मिला था। और वो रिसर्च कहाँ कर रहे थे? वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी और कैम्ब्रिज, ये दोनों जगह से ये पढ़े लिखे हैं और यहाँ पर ये अपने स्पीच भी देते थे। यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज में, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, दोनों जगह। For his contribution to the welfare economics, मतलब उनकी जो इकोनॉमिक्स थी वो वेलफेयर की तरफ ले जाती थी कि पब्लिक की जितनी हेल्प कर सके गवर्नमेंट उतनी बढ़िया है, ठीक है। इसको याद रखना कि वेलफेयर इकोनॉमिक्स को बहुत ज्यादा प्रमोट करते थे और उसी के लिए उनको 1998 के अंदर, उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। 1998 भी याद रख सकते हैं, उन्नीस सौ अट्ठानवे कब अमर्त्य सेन को नोबेल प्राइज मिला था इकोनॉमिक्स के लिए। तो human development theory capability approach, और जिसमें वो कह रहे, कहते थे कि वेलफेयर इकोनॉमिक्स होनी चाहिए, यानी जन कल्याण वाली इकोनॉमिक्स होनी चाहिए। तभी तो कहते हैं कि हाँ, इस सरकार का जो बजट इस बार आया है वो पब्लिक के फेवर वाला है और इसमें जनता के कल्याण के लिए बजट आया है, जन कल्याण या जनतामुखी बजट है। तो वो यही तो बात कर रहे हैं, वेलफेयर मतलब लोक कल्याण, लोक कल्याणकारी बजट है, आपने सुना होगा लोक कल्याणकारी बजट। बजट जब भी आएगा तो सरकार अक्सर क्या कहेगी, ये बजट लोक कल्याणकारी है। तो वो कहाँ, बजट किसमें आता है? इकोनॉमिक्स में ही तो आता है, इकोनॉमी में आता है, तो वेलफेयर, तो इसी के लिए इनको मिला था कि ये हमेशा लोक कल्याण की बात करते थे अपनी इकोनॉमिक्स के अंदर। भारतीय मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम द्वारा लिखित आत्मकथा, इन्होंने ऑटोबायोग्राफी, खुद की किताब खुद ने लिखी है। एमसी मैरी कॉम जो कि बॉक्सर हैं और अनबीटन, इन्होंने छह या सात बार वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती है, तो ये भी एक बड़ी बात है। आर्टिकल 112 पब्लिक वेलफेयर बजट, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और उसी चीज के ऊपर उनको नोबेल पुरस्कार मिला है। हम्म playing to win, unbreakable, no holding back या इम्परफेक्ट, कौन सा? बारहवें का जवाब क्या दे रहे हैं? बारहवें का जवाब दे रहे हैं C, no holding back. Okay, और कोई? बी भी जवाब आ रहा है अनजान का और रोशन का। नंदू सैनी डी जवाब दे रहे हैं। चारों की चारों बुक ही किसने लिखी है, आइए जरा देखिए और आपके सवाल को परखिए। एमसी मैरी कॉम की जो आत्मकथा है उसको याद रखने का तरीका है कि वो लोगों को ब्रेक करती थी, खुद अनब्रेकेबल थी, ठीक है, खुद अनब्रेकेबल थी, उसका मुँह कोई नहीं तोड़ सका, उन्होंने <laughs> लोगों के सबके मुँह तोड़े बॉक्सिंग में, ठीक है, अनब्रेकेबल। और माइकल होल्डिंग एक वेस्ट इंडीज के पेस बॉलर थे, माइकल होल्डिंग पुराने बॉलर हैं, कपिल देव के टाइम के हैं, तो उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है, उसने कहा नो होल्डिंग बैक, मतलब पीछे नहीं जाना अब, नो होल्डिंग बैक मतलब पीछे से नहीं। और इम्परफेक्ट लिखी है जो बुक, वो लिखी है संजय मांजरेकर ने, जो कि बहुत अच्छे कमेंटेटर हैं और अक्सर आप इनको हिंदी या इंग्लिश में कमेंट्री करते हुए क्रिकेट में देख सकते हैं, और भारतीय पूर्व क्रिकेटर भी रहे हुए हैं। और प्लेइंग टू विन जो है वो एजी लेफ्ले की बुक है, ये फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं और सीईओ रह चुके हैं प्रॉक्टर एंड गैम्बल के। देखो बहुत सारे प्रोडक्ट हैं हिंदुस्तान में बिकते हैं, Procter and Gamble, P and G जब दिखा हुआ देखे ना आप कहीं, ऐसा लिखा हुआ है पी एन जी, बहुत सारे प्रोडक्ट के आप पीएनजी लिखा हुआ मिलेगा, उसको उसका मतलब है प्रॉक्टर एंड गैम्बल कंपनी का नाम है, उसके सीईओ रह चुके हैं ये, ठीक है, चेयरमैन और सीईओ रह चुके हैं एजे लफले। इन्होंने ये बुक लिखी है कि playing to win how strategy रियली वर्क्स, यानी किसी काम के लिए आप सक्सेस के लिए अगर आप स्ट्रेटजी बनाते हैं, रणनीति बनाते हैं, तो वो आपको कितना सक्सेसफुल बना सकता है। उन्होंने कहा स्ट्रेटजी बना के ही हर काम करना चाहिए, रणनीति जरूर होनी चाहिए इंसान के पास जीतने के लिए, चाहे वो एग्जाम हो या कोई किसी कंपनी को आगे बढ़ाना हो, बड़े पद पे पहुँचना हो, बड़ी आपकी चाहत हो, तो योजना जरूर होनी चाहिए। ये इस बुक में वही लिख रखा है कि कैसे स्ट्रेटजी बनानी चाहिए और स्ट्रेटजी कैसे आदमी को जितवाती है। और मैरी कॉम की बुक का नाम है अनब्रेकेबल। तो अनब्रेकेबल जो आंसर था वो बिल्कुल सही था, यहां पर बी नंबर पे था ये, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। यहां पर कुछ राजधानी शहरों की चर्चा की गई है। वेनेजुएला ये साउथ अमेरिका के अंदर, दक्षिण अमेरिका के अंदर एक देश है, उसका कैपिटल सिटी कौन सा है? निकोसिया है, सान साल्वाडोर है, क्विटो है या काराकस है? तेरहवें नंबर के क्वेश्चन का जवाब। हाँ जी सेलेन, कोई बात नहीं, I don't know, ठीक ठीक ठीक। गौरव कुमार कह रहे हैं सी आंसर होगा, ओके। आ, प्रीति कह रही हैं ए आंसर होगा, निकोसिया वेनेजुएला की कैपिटल। वेनेजुएला बहुत फेमस कंट्री है भाई, साउथ अमेरिका का तीसरे नंबर का फेमस ही मान लो आप। सी बता रहे हैं क्विटो, तेरहवें का डी होगा राहुल कह रहे हैं, और बिल्कुल सही जवाब है। वेनेजुएला की जो कैपिटल है यहां पर क्विटो जो है वो इक्वेडोर की कैपिटल है, और सान साल्वाडोर है एन एल साल्वाडोर की कैपिटल, और ये निकोसिया है एक छोटा सा कंट्री है साइप्रस, मेडिटेरेनियन सी में उसकी कैपिटल। ये देखिए यहां पर ये वेनेजुएला कंट्री यहां पर है और वेनेजुएला की कैपिटल है यहां काराकस, ये रही। और यहां पर सेंट्रल अमेरिका में एक देश है एल साल्वाडोर, उसकी कैपिटल है सान साल्वाडोर। ये एल साल्वाडोर कंट्री है और सान साल्वाडोर जो है उसकी कैपिटल सिटी है, ठीक है। तो वेनेजुएला की कैपिटल होगी काराकस, और जो क्विटो दे रखी है ना वो इक्वेडोर की कैपिटल है। इक्वेडोर जो कि साउथ अमेरिका के अंदर वो कंट्री है जहां से इक्वेटर निकलती है, इक्वेटर और इक्वेडोर ये समझ लीजिए, उसकी राजधानी है क्विटो। और यहां पे मैंने बताया एल साल्वाडोर की है सान साल्वाडोर और वेनेजुएला की है काराकस। और एक कंट्री और है मेडिटेरेनियन सी में साइप्रस, जिसकी राजधानी क्या है, जिसकी राजधानी है, अरे कहां चली गई, हाँ ये रहा निकोसिया। भूमध्य सागर जो अभी जो पंगा चल रहा है ना, इजराइल वाला पंगा चल रहा है, इन्हीं के बहुत नजदीक है ये कंट्री साइप्रस, भूमध्य सागर के अंदर, जहां इटली वगैरह भी है, इटली है, ग्रीस है, टर्की है, यहां पर अफ्रीकन कॉन्टिनेंट इजिप्ट है, वहीं पर ये कंट्री है साइप्रस, आइलैंड कंट्री है, द्वीप है, और निकोसिया उसी की कैपिटल है, उसी का राजधानी शहर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, एक है मेखेला चादर एक traditional garment worn by the women. कौन से राज्य में मेखेला चादर महिलाओं का एक पहना जाने वाला पारंपरिक वस्त्र है? यहां पर क्या गारमेंट लिखा हुआ है, गहना तो नहीं, वस्त्र है बेसिकली ये गार-, गारमेंट। अच्छा worn by, okay okay okay, garment है, गहना नहीं है, मतलब वस्त्र है। हाँ जी, कौन से राज्य के अंदर कौन वो जो महिलाएं होती हैं वो मेखेला चादर, गुजरात में, तमिलनाडु में, गोवा में या असम में, कौन से राज्य की महिलाओं का एक फेमस वस्त्र है और अक्सर वहां की महिलाओं को आप ऐसी ही ड्रेस में देखेंगे। हाँ जी, वाटरफॉल, वेनेजुएला में एंजल वाटरफॉल दुनिया का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है, बिल्कुल सही बात है, 979 मीटर। कौन से प्रश्न का जवाब दे रहे हैं? फोर्टीन्थ का, अच्छा डी है, ओके, बहुत ही बढ़िया। असम की महिलाएं पहनती हैं भाई ये जो मेखेला चादर होता है, ये इस टाइप की ड्रेस होती है जो टू पीस होती है, एक साड़ी की तरह पहनते हैं और फिर एक लपेट लेते हैं ऊपर, ठीक है, एक साड़ी की तरह पहनते हैं नीचे और एक ऊपर लपेट लेते, दो पीस, टू पीस होता है ये। Mekhela chadar the traditional dress of women of Assam, it is worn by the women all ages except, बस बच्चे बच्चे नहीं पहनते, बाकी सभी उम्र की महिलाएं इसको पहनती हैं। कहते हैं इसमें दो पीसेज होते हैं, एक पीस आप देख रहे हैं नीचे लपेटा गया है और दूसरा पीस है जो ये अलग पीस है, इसको ऊपर से लेकर यहां से लेकर यहां तक लपेटा जाता है, कमर तक, ठीक है। तो दो पीस, दो टुकड़े होते हैं इसके, एक नीचे लपेटने का, धोती टाइप पहन लेते हैं, लुंगी टाइप लपेट लिया, और एक ऊपर पहना जाता है, टू पीस होता है। तो असम की महिलाओं का है भाई ये मेखेला चादर या चाडोर। अगला प्रश्न, रविंद्रनाथ टैगोर ने किस देश का राष्ट्रगान लिखा और क्या एक ही देश का लिखा या दो देशों का लिखा? केशव महाजन क्या रामायण सी गा रहे हो? अच्छा, पिताजी के नाम हैप्पी फादर्स डे। हाँ, फादर्स डे तो है भाई आज। गुड इवनिंग भाई अंकुर शर्मा, आ जाओ क्लास के साथ जुड़ जाओ। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। फिफ्टींथ का डी बता रहे हैं, बांग्लादेश, बिल्कुल सही बात है, बांग्लादेश का राष्ट्रगान लिखा था। और भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा था ये भी बता दो, इंडिया का किसने लिखा था? भारत का जो नेशनल एंथम है वो किसने लिखा था? दीजिए जरा जवाब दीजिए। बांग्लादेश का राष्ट्रगान तो लिखा था इन्होंने, भारत का किसने लिखा था नेशनल एंथम? बिल्कुल सही, बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान लिखा था।
हाँ अंकुर करें, इन्होंने ही लिखा था। ये दुनिया के अकेले ऐसे व्यक्ति हैं रविंद्रनाथ टैगोर जिन्होंने दो देशों का राष्ट्रगान लिखा है, और कोई भी नहीं है ऐसा व्यक्ति पूरी दुनिया में जिसने दो कंट्रीज का नेशनल एंथम लिखा हो। दो देशों का राष्ट्रगान, बांग्लादेश का और इंडिया का, कोई नहीं है पूरी दुनिया में। रविंद्रनाथ टैगोर ही वो महान पुरुष हो चुके हैं जिन्होंने दो देशों का राष्ट्रगान लिखा है, भारत और बांग्लादेश का। किस देश ने हांगकांग के निवासियों को अपने देश में निवास करने और नागरिकता प्रदान करने हेतु एक विशेष प्रकार के वीजा शुरू किया है? कौन सा कंट्री है वो? ब्रिटेन है, नेपाल है, चाइना है या रशिया है? Which country has introduced a special type of visa to Hong Kong जो रेजिडेंट्स हैं, to reside in their country and provide citizenship. उनको कहा कि आप यहाँ की नागरिकता भी ले लो, आ जाओ, रहने लग जाओ। कौन से देश? हांगकांग के। हाँ, राष्ट्रीय गीत बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। मैं राष्ट्रगान की बात कर रहा हूं, नेशनल एंथम। आमार सोम सोनार बांग्लो, हाँ बिल्कुल सही। हम्म, कौन से देश ने? देखो बच्चों, आ, ब्रिटेन ने, बिल्कुल सही है। देखो ब्रिटेन को इस चीज के मामले में अच्छा देश मान लो, बहुत सारे लोग ब्रिटेन में जाके रहना चाहते हैं क्योंकि ब्रिटेन कभी मना ही नहीं करता, इंग्लैंड कभी मना ही नहीं करता, कोई भी आ जाओ रह लो, कोई दिक्कत नहीं है, बस पैसे वाला होना चाहिए, बिना पैसे वालों के अलावा तो वहां कोई रह भी नहीं सकता। ए होगा, ए ए ए विद्या भूषण टैगोर, हाँ वो तो ठीक है, टैगोर की तो बात है। ब्रिटेन एक ऐसा देश है जो किसी भी देश के लोगों को, अब नेपाल में कोई आके क्यों रहेगा, नेपाल में कोई क्यों रहेगा, नेपाल में क्या है यार, चाइना किसी को बसने ही नहीं देता, कहां चाइना की बात कर रहे हो। रशिया भी ऐसी कोई पॉलिसी नहीं लाता, रशिया में भी कोई भैया बाहर का जाके बस जाए, सिटीजनशिप मिल जाए, रशिया उनको पढ़ने लिखने के लिए चले जाओ, लेकिन इंग्लैंड खुला रहता है इन चीजों को लेके ना। तो हांगकांग के लोगों के लिए स्पेशल वीजा और नागरिकता की सुविधा की है, और वो की है ब्रिटेन ने। फ्रॉम टुडे, मतलब जिस दिन ये न्यूज आई थी, UK is opening a special visa scheme that will allow lakhs of Hong Kong residents, जो हांगकांग के लोग हैं residents, a chance to migrate and eventually apply for the British citizenship. तो ब्रिटिश सिटीजनशिप के लिए उन्होंने ओपन कर दिया कि आ जाओ और रहो। नेपाल में कोई क्यों रहेगा यार, बिल्कुल केशव सही बात है। नेपाल जैसे देश में कोई घूमने पहाड़ के ऊपर चढ़ने चला गया माउंट एवरेस्ट पे, अलग बात है, कौन कोई वीजा लेगा वहां रहेगा, क्या है नेपाल के अंदर, पहाड़ है और कुछ भी नहीं है।
पश्चिमी रेलवे, भैया कहाँ है पश्चिमी रेलवे? ध्यान से देखो, उसी से जवाब हो जाएगा। किस राज्य में ये वाघई बिलीमोरा के बीच में 107 साल पुरानी एक नैरो गेज हेरिटेज ट्रेन थी, उसकी सेवाओं को स्थायी रूप से बंद करने का फैसला ले लिया इंडियन रेलवे ने। तो वो कौन से स्टेट की बात है? वो पंजाब की बात है, तमिलनाडु की बात है, गुजरात की या झारखंड की? अगर आपको इतना ही पता है कि पश्चिम रेलवे कौन से राज्य में है तो आप जवाब दे देंगे। हाँ भी, चाइना नहीं, ब्रिटेन ने खोला था। सेवनटीन्थ नंबर क्वेश्चन का जवाब दो। नितिन कुमार, हाय भाई, हेलो, नमस्कार। सी जवाब दे रहे हैं गुजरात के अंदर। तमिलनाडु पश्चिमी रेलवे में कब से आने लग गया बच्चा? सर मैं अभी आया हूं, ठीक है आ जाओ। गुजरात, सर आज क्लास चल रही है। हाँ बिल्कुल संडे है भाई, संडे को तो ज्यादा रिलैक्स मोड में पढ़ना चाहिए, <laughs> संडे छुट्टी का दिन है। गुजरात है बच्चों, गुजरात जिसमें ये दो छोटे छोटे स्टेशन हैं, वागई और बिलीमोरा, जहां पे बहुत ही पुरानी एक हेरिटेज ट्रेन थी, उसको परमानेंट तरीके से ही बंद कर दिया क्योंकि उसकी स्थिति इतनी अच्छी नहीं बची है अब। देखो उत्तर रेलवे, रेलवे के कई सारे जोन हैं यहाँ पर, लेकिन जो वेस्टर्न रेलवे है, पश्चिमी रेलवे है बच्चों ध्यान से देख लो, वेस्टर्न रेलवे ये रहा, वेस्टर्न रेलवे को दिखाया गया है इस कलर के अंदर, बिल्कुल ही हल्के कलर के अंदर, जो कि ये वाला है वेस्टर्न रेलवे, ठीक है, पश्चिमी रेलवे। तो पश्चिमी रेलवे की जब जब बात आती है तो आप कौन-कौन से स्टेट्स को कवर करेंगे? पश्चिमी रेलवे में यहां तक आता है, देखो गुजरात का लगभग पूरा का पूरा पार्ट आता है इसके अंदर, गुजरात का पूरा का पूरा पार्ट वेस्टर्न रेलवे के अंदर आता है, ठीक है। ये है वेस्टर्न रेलवे और यहां है सेंट्रल रेलवे, ये मध्य रेलवे है जो मध्य प्रदेश में है लगभग लगभग, ठीक है, ये मध्य रेलवे है। तो वेस्टर्न रेलवे का जब जब बात आएगी तो क्या कहोगे आप? गुजरात, सीधी सीधी बात है। और नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, उत्तर पश्चिमी रेलवे की बात आएगी तो कुछ थोड़ा सा यहां पर ये पंजाब और इस वाला जिसे कहते हैं दिल्ली तक का पार्ट जो है वो ले सकते हैं, दिल्ली से बाहर बाहर वाला, हरियाणा वाला और थोड़ा सा पंजाब वाला और राजस्थान का ज्यादातर पार्ट। और फिर राजस्थान का जो ईस्टर्न साउथ ईस्टर्न पार्ट है वो कुछ भाग ये वेस्टर्न रेलवे में आता है और कुछ आता है सेंट्रल रेलवे में। लेकिन ये जो बात है वो इस ट्रेन की है, जरा यहां देखिए, ये बात चल रही थी इस ट्रेन की जिसको अब बंद करने की बात चल रही है, बिलीमोरा वघई बिलीमोरा। ये बहुत ही बूढ़ी पुरानी 107-70 साल पुरानी ट्रेन है जो, जो मतलब अब टूट फूट गई है और इसका मेंटेनेंस नहीं हो पाया और रास्ता जो है वो काफी संकट भरा है, तो इस ट्रेन को पूरी तरीके से बंद कर दिया गया, रोक दिया गया, भैया ये अब काम की नहीं रही, पटरी के ऊपर घास उगाया है तो इसको चलाना ठीक नहीं है। साइकिल के साथ बच्चे आसपास में खेल रहे हैं। ये वघई स्टेशन है, वघई गुजरात का।
राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। विश्व कैंसर दिवस अभी हमने देखा कि 8 जून को मनाया जाता है वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे, यानी मस्तिष्क कैंसर। वैसे कैंसर दिवस, वर्ल्ड कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? हाँ जी, 8 जनवरी को, 5 मार्च को, 3 अप्रैल को या 4 फरवरी को। 18वें नंबर क्वेश्चन का जवाब 4 फरवरी को बता रहे हैं कोई। किसने बताया? केशव महाजन ने, बहुत बढ़िया। और विद्याभूषण कह रहे हैं डी होगा। सर मैं टाइम से पता हूं आपसे यूपीएससी पर। अच्छा ठीक है नितिन, ठीक है, thank you. रोशन कुमार कह रहे हैं डी होगा। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत सुंदर। इधर देखो जरा जवाब क्या है। 4 फरवरी को मनाया जाता है बच्चों वर्ल्ड कैंसर डे, विश्व जो ट्यूमर दिवस है वो मनाया जाता है 4 फरवरी को। याद रख लेना, फोर्थ, मतलब आप 4 को कैसे याद रखेंगे? 4 को याद रखना कुछ ऐसे, ऐसे ही एक, एक जगह 4 भी लिखा जाता है। ये देखो, ये जो निशान है वो ऐसा है ना, 4 को हम ऐसे भी तो लिखते हैं। अरे भाई ऐसे भी तो लिखते हैं 4 को, तो ये ऐसा ही तो निशान है, कैंसर वाला जो निशान है, या जिसे कहते हैं सुरक्षा वाला निशान, कैंसर से बचो वाला टाइप का, खतरे वाला। तो चार, 4 फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। 4 को बच्चों ऐसे भी लिखते हैं हम, और वो इससे रिलेटेड है। चलो आगे बढ़ते हैं। 4 फरवरी के बाद में भारत और किस देश, कौन से देश के बीच में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ था जिसका नाम ही था युद्धाभ्यास, युद्ध अभ्यास। ठीक है, 16वां संस्करण था। 8 फरवरी से वो शुरू हुआ था और 20-21 फरवरी तक चला था 2021 में। वो कौन से देश के साथ किया था? अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आराम से पता चल जाएगा, चीन के साथ, पाकिस्तान के साथ, अमेरिका के साथ या बांग्लादेश के साथ। कौन से देश के साथ? सी, ठीक है, और कोई यूएसए, ओके, नंदू सैनी बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। हाँ जी, प्रीति यादव भी वही कह रही हैं, बिल्कुल सही। रोशन का भी वही जवाब है। अरे बांग्लादेश के साथ नहीं, बांग्लादेश के साथ क्या करेंगे यार, ऐसा फालतू का। युद्धाभ्यास जो हुआ था, युद्ध अभ्यास वो अमेरिका के साथ हुआ था, अमेरिका के साथ, याद रखो। यूनाइट। अब चीन के साथ कौन युद्धाभ्यास करेगा? हम करेंगे? चाइना करेगा हमारे साथ? अपनी <laughs> आर्मी और अपने अस्त्र शस्त्र दिखाएगा हमें? तो कोई करते ही नहीं हम। पाकिस्तान के साथ मतलब सोचना ही नहीं है। बांग्लादेश मरियल है बेचारे को, कभी कोई ज्ञान दे दिया दे दिया, ये इतना फेमस नहीं हो सकता।
बांग्लादेश के साथ अगर हमने कोई युद्ध अभ्यास किया भी है तो कहीं खोपचे में साइड में होता है छोटा मोटा। अमेरिका के साथ जो होगा वो फेमस होगा। क्यों? क्योंकि युद्ध अभ्यास अमेरिका के साथ करने का मतलब यह नहीं है कि हमने कुछ सीखा है, कुछ सीखा है, अरे वो नहीं, दुनिया को यह संदेश दिया जाता है कि भारत और अमेरिका की जो सेनाएँ हैं वो एक साथ काम कर रही हैं। तो ये अपना पावर दिखाने का एक तरीका होता है, जैसे चाइना को डराना हो, बेटा अमेरिका वाली सेना देखो हमारे साथ आगे अभ्यास कर रही है। तो ये जैसलमेर के अंदर हुआ था, ठीक है, याद रखना। ये जो युद्धाभ्यास हुआ था ये हुआ था कहां पर? एट्थ फरवरी से स्टार्ट हुआ था। इंडो इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स का ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज थी, उसका नाम ही था युद्ध अभ्यास, ठीक है। महाजन फील्ड बोलते हैं जहां पर यह प्रैक्टिस हुई थी। तो वो जो जैसलमेर का है ना, ये बीकानेर का, सॉरी बीकानेर में है, राजस्थान में, बीकानेर के अंदर, और उसको बोलते हैं महाजन फील्ड। वहां पर यह प्रैक्टिस एक्सरसाइज हुई थी, राइट। 250 अमेरिका के और 250 इंडिया के आर्मी के सोल्जर्स थे इसमें पार्टिसिपेट किए थे, मतलब लगभग लगभग 500 सैनिक थे एक साथ जो अभ्यास कर रहे थे, ठीक है जी। आगे आ जाओ, वायुसेना की बात चल रही है, सेना की, तो जो वायुसेना मुख्यालय है उसमें एक महानिदेशक होते हैं, यानी डायरेक्टर जनरल होते हैं, जो एयरफोर्स हेडक्वार्टर होता है उसके अंदर किसकी नियुक्ति हुई है उस पे, वायुसेना मुख्यालय के अंदर जो एयरफोर्स, एयर हेडक्वार्टर नहीं, यहां एयरफोर्स आएगा, एयरफोर्स हेडक्वार्टर के अंदर कौन से व्यक्ति हैं जिनकी डायरेक्टर जनरल के रूप में नियुक्ति हुई है? तो ये प्रश्न अगर आज से 6-7 महीने, 8-10 महीने या साल भर बाद में हो तो पुराना हो सकता है, खत्म हो सकता है, लेकिन हाल फिलहाल 1-2 महीने 3 महीने में एग्जाम हो, क्योंकि इतने जल्दी तो डायरेक्टर जनरल बदलेंगे नहीं, आप जवाब दे सकते हैं। नहीं पता सर, देखो ये जीएस बेदी साहब हैं जिनका वहां पर एयरफोर्स मुख्यालय के अंदर हेडक्वार्टर के अंदर डायरेक्टर जनरल के रूप में जीएस बेदी सरदार साहब हैं, गुरचरण सिंह बेदी, ठीक है जी। तो ये एयर मार्शल रहे हैं और अब वो डायरेक्टर जनरल ऑफ, अ, जो इंस्पेक्शन एंड फ्लाइट सेफ्टी, इसके डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं। इंस्पेक्शन और फ्लाइट सेफ्टी यानी उड़ाने को लेकर, मतलब अंग्रेजी वाला शब्द ही ठीक है, उड़न सुरक्षा बोलेंगे तो ठीक नहीं लगेगा। तो जीएस बेदी साहब को याद रखना एयरफोर्स के साथ।
ब्रांड जो मूल्यांकन होता है वो लिस्ट जारी करता है, एक होता है डफ एंड फेल्प्स, एक कंपनी है डफ एंड फेल्प्स, ये एक लिस्ट जारी करती है जिसमें ये कहती है कि किसकी ब्रांड वैल्यू सबसे ज्यादा है, कौन सबसे ज्यादा प्रचार करके पैसा कमा रहा है। तो हाल ही में जो लिस्ट जारी हुई थी उसमें पहली रैंक पर, रैंक्ड नंबर वन पे कौन रहा? विराट कोहली रहा, रणवीर सिंह रहा, शाहरुख खान रहा या एम एस धोनी रहा। मतलब सेलिब्रिटीज को लेकर, सेलिब्रिटी को ही लेकर होता है ना, मुझे पता है सेलिब्रिटी से ही होता है। सेलिब्रिटीज यानी जो बड़े-बड़े लोग होते हैं, सेलिब्रिटी लिस्ट होती है, बड़े सेलिब्रिटी जिन्होंने खूब सारा पैसा कमाया है। तो आ, नंदू सैनी कह रहे हैं बफरिंग हो रही है। नहीं बच्चा, बफरिंग नहीं हो रही है। बफरिंग का मतलब तो वीडियो रुकना होता है। आपके यहाँ नेट कमजोर होगा, आज मेरे यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, आज यहाँ शानदार है। उस दिन क्या हुआ था, जो इंटरनेट कनेक्शन था वो बाहर वाला कनेक्ट हो गया था। देखो यहाँ भी एक इंटरनेट कनेक्शन है इस जगह, तो वो इसकी थ्री हंड्रेड एमबीपीएस की स्पीड है, तो इसमें कोई समस्या नहीं आती है। ये बहुत धुआंधार चलता है, ये जो यहाँ वाईफाई लगवा रखा है। हाँ जी, क्या जवाब दे रहे हो? इस प्रश्न का जो जवाब होगा बच्चों वो है विराट कोहली साहब। ए, विराट कोहली ने हाल फिलहाल में खूब पैसा कमाया है, खूब जबरदस्त पैसा कमाया है। सेलिब्रिटी लिस्ट के अंदर विराट कोहली ने जो डॉलर यानी कितने मिलियन डॉलर, तो अगर हर वर्ष की बात करें तो दो सौ सैंतीस अड़तीस मिलियन डॉलर, और दूसरे नंबर पे रहे हैं अक्षय कुमार ने भी कम पैसे नहीं कमाए हैं और सबसे ज्यादा टैक्स पे करने वाले व्यक्ति हैं, टैक्स चोरी नहीं करते हैं। रणवीर सिंह को खूब फिल्में मिली हैं भैया, उन्होंने भी ठीक ठाक पैसा कमाया है। शाहरुख खान भी इस लिस्ट के अंदर हैं, उन्होंने इक्यावन जो मिलियन डॉलर कमाए हैं। दीपिका पादुकोण को कहाँ कम मिलने वाले थे, पचास मिलियन डॉलर उन्होंने भी कमाए हैं। आलिया भट्ट भी हैं इसके अंदर, अड़तालीस मिलियन है। और यहाँ आयुष्मान खुराना को कई सारी छोटी मोटी फिल्में मिल गई, तो ये। लेकिन विराट कोहली सबसे बहुत आगे हैं, पैसा वैसा खूब कमा रहे हैं भैया। भारतीय क्रिकेट टीम के जो कप्तान बन जाए और खिलाड़ी भी ठीक ठाक हो तो उससे ज्यादा पैसे और कौन कमाएगा। तो ये जो ये एक तो ये भी याद रखना कि ये डफ एंड फेल्प्स जो है ये कंपनी क्या लिस्ट जारी करती है, तो सेलिब्रिटीज की ब्रांड वैल्यू के आधार पर उनकी रैंकिंग करती है। याद रखना जितने भी सेलिब्रिटीज होते हैं, बड़े-बड़े व्यक्ति होते हैं, उनकी जो ब्रांड वैल्यू होती है, बिल्कुल ए है। विराट ने आ, अक्षय कुमार को पछाड़ दिया, हाँ ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। अक्षय कुमार मतलब अच्छे खासे पैसे कमाते हैं छोटी-छोटी फिल्में बना के।
किस प्रसिद्ध इतिहासकार का 81 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? बहुत बड़े हिस्टोरियन थे, उनका निधन हो गया अभी थोड़े दिनों पहले। 81 वर्ष के थे वो, फरवरी मार्च के अंदर हुआ था शायद उनका निधन। तो उनका नाम अगर कभी हाल फिलहाल के एग्जाम में पूछ ले तो क्या बताएँगे? द्विजेंद्र नारायण झा थे, यानी डीएन झा थे, या राहुल सचदेवा थे, या गोपाल भारद्वाज थे, या मोहित झा थे? कौन थे जिनका हाल ही में एक दो महीने तीन महीने पहले ही निधन हुआ है और बहुत बड़े बी ऑप्शन कह रहे हैं, द्विजेंद्र झा बोल रहे हैं, केशव कह रहे हैं, बहुत बढ़िया। ये डीएन झा साहब ही थे और इनका निधन हो चुका है, बहुत वृद्ध अवस्था में थे। बहुत बड़े हिस्टोरियन हैं ये, काफी सारी बुक्स वगैरह इन्होंने लिखी हैं हिस्ट्री को लेकर। DN Jha, fondly referred to as the people's historian बोलते हैं इनको, लोगों के इतिहासकार। इनको क्या कहा जाता है? लोगों के इतिहासकार। मतलब इतिहास में भी उन चीजों को ढूंढ लेना जो व्यक्ति विशेष या फिर व्यक्तियों के बारे में लोगों के लिए हित के लिए जो बात होती है उसको निकालकर सामने ले रखना। तो 4 फरवरी को हुआ था 2021 को इनका निधन, ठीक है। डीएन झा साहब को याद रखना, बहुत बड़े इतिहासकार रहे हैं और इनका निधन हो चुका है। किस मंत्रालय ने गोवर्धन योजना, सेंट्रल गवर्नमेंट के किस मिनिस्ट्री ने, which ministry has recently launched unified portal, एक, एक पोर्टल निकाला है, यूनिफाइड पोर्टल, एकीकृत पोर्टल, किसके लिए? गोवर्धन योजना के नाम से, मतलब गाय को बढ़ावा देने के लिए। कहीं गायों के ऊपर अत्याचार हो रहा है या फिर उनको खाना नहीं मिल रहा, पानी नहीं मिल रहा, उनको सुविधाएँ नहीं मिल रही, या कोई उनका शोषण कर रहा है, उनकी हत्या कर रहा है, तो एक पोर्टल बना दिया सबका। इस पोर्टल पे जाओ डब्ल्यू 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 डॉट गोवर्धन योजना और सीधा पहुँच जाओगे वहाँ पे। आप कह रहे हैं एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने ऐसे किया है, या होम मिनिस्ट्री ने, या मिनिस्ट्री ऑफ जल एंड शक्ति ने, या कोयला मिनिस्ट्री। अब कोयला मिनिस्ट्री तो क्यों करेगा यार, ये ऑप्शन ही बेकार है। कोयला मिनिस्ट्री को गाय से क्या मतलब है, ठीक है। होम मिनिस्ट्री का काम भाई गाय वाय देखना नहीं है, याद रखना। होम मिनिस्ट्री जो होती है आंतरिक जो सुरक्षा के मामले होते हैं उनको देखता है।
मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के पास जिसे कहते हैं ऐसे काम निपटाने का काम नहीं है कृषि मंत्रालय के पास, तो जल शक्ति मंत्रालय का काम है, है ना। कौन से मंत्रालय के अंडर रखा गया है? एग्रीकल्चर नहीं, एलिमिनेशन से हो गया। क्या कहा? अच्छा बी जवाब, बी नहीं होगा, सी होगा इसका जवाब, सी होगा बच्चा, सी। एलिमिनेशन मेथड इस तरीके से लगाओ। होम मिनिस्ट्री के पास गाय वाय भैंस भैंस बकरी देखने का टाइम नहीं है, और कोयला मिनिस्ट्री के पास कोयला खोद ले वही बहुत बहुत है, गाय को थोड़ी देख रही। गोवर्धन का मतलब गाय का वर्धन करना, उसकी वृद्धि करना। और कृषि मंत्रालय के पास वैसे ही कृषि फसलों को, अ, संजोना संवारना और खरीद फरोख्त करना सब कुछ, तो कृषि भारत में बहुत बड़ा फंक्शन है एक। जल शक्ति मंत्रालय के पास कोई बहुत ज्यादा काम नहीं है। जल शक्ति मंत्रालय क्या है? ये लोगों के पास पानी पहुंच जाए बस, इतना ही तो काम है, कोई बहुत बड़ा काम थोड़ी है। तो उसको गाय पकड़ा दो, गाय को भी पानी पिला देंगे वो। तो जल शक्ति मंत्रालय यानी जो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है उसके अंडर रखा गया है गोवर्धन पोर्टल को। Jal Shakti ministry launches portal on launch of the Govardhan unified portal, ठीक है जी, जल शक्ति मंत्रालय के अंडर इसको रखा गया है, ठीक है। तो आज के लिए इतने ही प्रश्न रखेंगे बच्चों। आ, तकरीबन तकरीबन हमारा एक घंटे की क्लास तो हो ही चुकी है। कल भी क्लास रहेगी और कल मैं थोड़े से ज्यादा क्वेश्चन रखूंगा आठ या नौ बजे। और आप अगर बेल आइकन को प्रेस करके रखेंगे तो क्लास स्टार्ट होते ही आई जाएगी, नहीं तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखिए। टेलीग्राम चैनल है dharmendrageosir के नाम से। इस टेलीग्राम चैनल पे अगर आप जाएंगे तो जो भी नई इंफॉर्मेशन आती है किसी भी बारे में, कोई भी क्लास के बारे में, तो आपको मिल जाएगी। करंट अफेयर के, साइंस के, पॉलिटी के, हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, सब के क्वेश्चंस इस दो हज़ार या पच्चीस सौ स्कीम के अंदर रहेंगे। करंट अफेयर भी खूब सारे क्वेश्चंस मैं लाऊंगा आपके लिए, हाल फिलहाल के पिछले एक साल से रिलेटेड, कुछ नहीं छोड़ने वाला मैं बिल्कुल। कल से इसको क्लास को हम तकरीबन दो घंटे के आसपास रखेंगे और कोशिश रहेगी हर दिन कम से कम पचास प्रश्न करें, कम से कम पचास प्रश्न तो करें ही करें। फिर भी दो हज़ार प्रश्न करने में कितने दिन लग जाएंगे? चालीस दिन लग जाएंगे, ठीक है। पचास प्रश्न करेंगे, सौ प्रश्न करेंगे तब बीस दिन लगेंगे, और पचास किसी दिन मैराथन रख लेंगे। जैसे अगले संडे को रखते हैं कम से कम भी दो सौ प्रश्नों के ऊपर एक मैराथन पांच छह घंटे की, जितने लोग जुड़ना चाहो अगले संडे को रहेगी मैराथन, कम से कम 200 प्रश्न रखेंगे ताकि एक साथ सर आप, अच्छा ठीक है केशव, थैंक यू। मिलते हैं फिर कल रात 8 या 9 बजे। चैनल के ऊपर रहिए, इसके ऊपर dharmendrageosir, या फिर यहाँ इस चैनल के ऊपर जो GS GYAN HUB है, आपका अपना ही चैनल है, जो आप कहेंगे वो पढ़ाते रहूँ, पढ़ाता रहूँगा मैं यहाँ पर। और एनसीईआरटी की सीरीज चल रही है, वो वीडियोस भी आप देख लिया कीजिए, आ, क्योंकि ज्योग्राफी की एनसीईआरटी चल रही है अभी, और उसके बाद में मैं कंप्लीट करने वाला हूँ अन्य सब्जेक्ट की भी एनसीईआरटी क्लास 6 से लेकर 12 तक। वैसे मैं कोशिश करता हूँ कि क्योंकि हर क्लास की एनसीईआरटी में उतना कुछ खास नहीं दे रखा होता, तो जो इंपॉर्टेंट एनसीईआरटीज हैं उनको कवर कर देता हूँ, चाहे वो इकोनॉमी की है, हिस्ट्री की है, ज्योग्राफी की है या फिर पॉलिटी की है, ठीक है। सारी की सारी एनसीईआरटी के अभी कॉलम बनाकर पूरा कैटेगराइज करके आपके लिए कर दूँगा मैं, ठीक है। ठीक है, क्या नाम है आपका? अखलाक जाट। अखलाक, मैंने सही बोला है या कुछ और स्पेल आउट करते हैं इसको? आ, नंदू बच्चा, मैं वैसे तो हूँ जयपुर से, राजस्थान से, सीकर है वैसे मेरा तो जयपुर राजस्थान के अंदर जो पेरेंट, पेरेंटल जो जमीन रेजिडेंस वगैरह है वो तो घर जयपुर में भी है, और मैं फिलहाल रहता हूँ दिल्ली में। गौतम कुमार सर मेरा नाम, आ, नहीं गौतम कुमार मैं आपके लिए नहीं, अखलाक की बात कर रहा था, वो स्पेलिंग बोली नहीं जा रही थी। गौतम क्या हुआ, कुछ लिखा है क्या आपने? हेलो, अच्छा हेलो बोल रहे हैं, हाय। और कोई बात हो तो कीजिए, मैं तो आप ही के लिए हूँ। क्लास तो ओवर हो चुकी है आज की, फिर भी अगर आपसे आप लोग कुछ बात करना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, बिल्कुल आप खुलकर यहाँ पर बात कर सकते हैं। यहाँ हम फ्री हैं आपस में बातचीत करने के लिए। और कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो जो आपको कहीं अटक रहा है, तो मैं सभी के जवाब दूँगा। ठीक है गौतम, थैंक यू। चलिए फिर कल मिलते हैं। टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़े रहिए, मैं आपको मैसेज कल सुबह ही दे दूँगा कि 8 बजे से होगी या 9 बजे से, और कल कम से कम 50 क्वेश्चंस रखते हैं। ठीक है, thank you very much, bye bye, good night.